Bank of India small cap fund. क्यों बात कर रहा हूँ इस स्कीम के बारे में? क्योंकि एक बहुत अच्छी और बहुत बड़ी सीख आपको ये म्यूचुअल फंड स्कीम देता है, जो कि आपको अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी को आसान बनाने में, सिंपल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। पहली बात तो रिसेंटली इस स्कीम ने अपने फाइव इयर्स कंप्लीट किए हैं। 12 दिसंबर 2018 को स्कीम लॉन्च हुई थी और 2030 दिसंबर क्रॉस हो रहा है, ख़त्म ही होने वाला है। तो लगभग पाँच साल अब कंप्लीट हो चुके हैं। एंड पाँच अभी इस डेट पे आप इसका परफॉर्मेंस देखते हो तो पिछले पाँच साल का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलता है। लाइक लास्ट फाइव ईयर में जो सिंस इंसेप्शन रिटर्न है, मतलब पिछले पाँच सालों में ऑन एन एवरेज सालाना इसने 32 परसेंट के आसपास का रिटर्न इन्वेस्टर को बना के दिया है। अभी अगर हम देखते हैं तो पिछले एक साल में इसने 43 परसेंट का रिटर्न दिया है। फिर भी भले ही अपनी कैटेगरी में 13 नंबर पे है, क्योंकि 50-60 परसेंट का रिटर्न बना के small cap funds दे रहे हैं, तो 43 परसेंट रिटर्न देने के बाद भी ये 13 नंबर पे है, लेकिन 43 परसेंट रिटर्न एक साल में कम नहीं होता है। इसके अलावा पिछले तीन साल और पाँच साल के टाइम पीरियड में भी काफ़ी बढ़िया इसका रिटर्न देखने को मिलता है। तो फिर क्या सीखने को मिलता है हमें यहाँ से? सीखने को हमें ये मिलता है कि अभी से सिर्फ छः महीने अगर हम पीछे चले जाते हैं तो bank of India small cap fund के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हमें देखने को मिल रहे थे, बहुत बेकार। उस टाइम पे ऐसे लिटरली कमेंट्स आ रहे थे कि क्या इस स्कीम को एग्जिट कर दिया जाए। 2021 लास्ट, 2021 के नवंबर या 2022 के जनवरी, फरवरी, मार्च, ये सब जो टाइम था, इस टाइम पे अगर आप bank of India small cap fund, Canara bank small cap fund, इन दोनों पर्टिकुलर small cap fund को देखते तो टॉप पे ये small cap funds आपको देखने को मिलते। वैसे Canara bank small cap fund ने भी पैंतीस तैंतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न पिछले एक साल में दिया है, बट फिर भी उस तरीके की रिकवरी अभी बची है उसके अंदर में जिस तरीके की रिकवरी शॉर्ट टर्म में bank of India small cap fund ने दे दी है। और यही चीज़ मैं आपको बार बार बताता हूँ कि जब म्यूचुअल फंड स्कीम, खासकर स्मॉल कैप के अंदर जब हम इन्वेस्ट करते हैं तो स्कीम को हमें टाइम देने की ज़रूरत है। 2022 के स्टार्टिंग तक जो पीछे के रिटर्न्स थे काफ़ी बढ़िया दिख रहे थे इसी small cap fund के। 2022 बहुत बुरा गया इसके लिए। 2021 के, 2023 के भी शुरुआती समय जो है इस स्कीम के लिए अच्छा नहीं गया, लेकिन उसके बाद स्कीम ने फिर से वापस से रिकवरी करी और जो 2022 पूरा खराब गया था उस पूरे को रिकवर कर लिया पिछले एक साल के ही बस रिटर्न में, या फिर पर्टिकुलर पिछले तीन छः महीने में जो रिटर्न मिले हैं उसी में। तो यही चीज़ें होती हैं जो इक्विटी है। एक तो इक्विटी खुद में इस तरीके से काम करती है, कुछ टाइम तक रिटर्न ही नहीं मिलेगा, कुछ टाइम तक इतना ज़्यादा मिलेगा कि सब कवर हो जाएगा। और small cap fund जो होती है वो इसमें भी और ज़्यादा एग्रेसिव वॉलेटाइल तरीके से काम करती है। पैसा तो बहुत बनता है पर वेट करना पड़ता है।
जैसा पास्ट में मैंने एसबीआई का भी एग्जांपल दिया था, एसबीआई के अंदर भी ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है। कुछ समय तक बिल्कुल रिटर्न नहीं मिलता, कुछ समय तक बहुत ज़बरदस्त रिटर्न मिलता है। स्मॉल कैप फंड की बात कर रहे हैं, 80% पैसा bank of India small cap fund small cap category के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करती है। अभी के टाइम पे सबसे ज़्यादा एक्सपोजर इसका बीएसई के अंदर है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर में, और यही रीज़न है कि इतना तगड़ा इसका रिटर्न भी हमें देखने को मिला है, क्योंकि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बहुत ही कम समय में 4-5 गुना ये स्टॉक हो गया है। जब मैंने फर्स्ट टाइम स्टॉक के बारे में बात की थी तब से भी 4-5 गुना हो चुका है ये स्टॉक। तो डायरेक्टली स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए नहीं बोल रहा, बस ये बोल रहा कि जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी स्कीम के अंदर में तो तुरंत तुरंत बार बार हमें स्कीम को चेंज नहीं करना चाहिए। कोई स्कीम अगर नहीं भी परफॉर्म कर पा रहा है तो उसके अंदर वेट करो, होल्ड करो, देखो कि अब कैटेगरी में दूसरा 60% का रिटर्न दे रहा है लेकिन मेरे स्कीम ने 30% का ही रिटर्न दिया, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जो एक्सपेक्टेशन है उस स्कीम को लेकर, क्या एक्स I R terms में उससे बेहतर आपको मिल रहा है? अगर मिल रहा है तो बस बने रहो स्कीम के साथ, छोड़कर भागने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा ही स्मॉल कैप कैटेगरी में तो खासकर ऐसा होते रहता है, कोई उसी टाइम पीरियड में कोई स्कीम आपको 50, 60, 70% का रिटर्न दिखाएगी और कोई स्कीम 20, 22, 25% का रिटर्न दिखाएगी। जैसे अभी की ही बात करते हैं तो यहाँ पे ऐसे भी फंड्स हैं जिन्होंने पिछले एक साल में 60% तक के भी रिटर्न्स दिए हैं और ऐसे भी रिटर्न्स हैं जो पिछले एक साल में 20-25% तक के रिटर्न्स दिए हैं। तो बस पेशेंस के साथ देखो, इतना ही सिंपल होता है म्यूचुअल फंड के अंदर वेल्थ क्रिएट करना, बस पेशेंस के साथ होल्ड करना होता है। और bank of India small cap fund एक बहुत बड़ा उदाहरण है। जिसने भी 2022 में खराब फेज के दौरान पे यहाँ पे एग्जिट कर लिया होगा उसने नुकसान में अपना पैसा निकाला होगा, नुकसान में नहीं भी निकाला होगा तो जितने प्रॉफिट में हो सकता था उसका इन्वेस्टमेंट उससे तो गिर के ही एग्जिट किया होगा, क्योंकि एनएवी गिर चुकी थी, अब खराब परफॉर्म कर रहा था। अगर एक साल वो और टाइम देता तो अभी इतना बेहतरीन जो ये 40-50% का रिटर्न पिछले एक साल में मिला है वो पूरा वो मिस कर गया। तो इसलिए पेशेंस ना खोए, जितना आप ज़्यादा समय तक होल्ड करेंगे उतना बेहतर कोई भी स्कीम आपको रिटर्न बना के देगी। और यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया ने काफ़ी बढ़िया एग्जाम्पल दिखाया।